अगर मेरा भाई बच जाता तो ठीक था, मगर चार लाख पाँच लाख देगा तो उससे हमको जीवन चल जाएगा। मेरा भाई लौट के चल, वो उतना रहता तो कितना कमा लेता मेरा भाई। पैसा से क्या हो, रुपया से देने से कोई फ़ायदा क्या? हमारा भाई चल रहा है, पैसा दे दे, हम जुम्मा हो गया तो क्या फिर लौट के।
सरकार इस बात को क्यों नहीं समझ रही कि बिजली विभाग की लापरवाही?
बिजली हाँ बिजली भी हाँ लापरवाही बिजली वाला है, रोड है नहीं बनवा रहा है, माने बनवा देता तो ये हादसा नहीं होता।
दोस्तों अभी हम हाजीपुर के सुल्तानपुर में हैं, जहां की आपने भी देखा होगा न्यूज़ समाचार में ग्यारह कंवरिया जो है डीजे ट्रॉली पे रहते हैं और डीजे ट्रॉली जो है हाई टेंशन तार में सट जाता है, जिसके चपेट में आने से ग्यारह लोग जो है वो मौत के घाट उतर जाते हैं। जो है बाबा भोलेनाथ को जल चढ़ाने जा रहे थे और कभी सोचे नहीं होंगे कि जिस भगवान को जल चढ़ाने जा रहे हैं और भगवान के ही भक्ति में हम लीन हैं और उसी समय हमारा मौत हो जाएगा। क्या नाम था उस लड़के का?
राजा राजा पासवान।
आपके लड़के क्या नाम था?
रवि पासवान।
रवि पासवान। और एक और जो है आपके परिवार में उसका क्या नाम?
अमोद पासवान।
अमोद पासवान। मतलब पासवान लोग ही थे, सारे लोग पासवान थे,
पासवान लोग सब, सारे लोग पासवान।
दसों लोग पासवान थे।
हाँ दसों लोग पासवान है।
अच्छा, तो क्या क्या हुआ था उस रात में?
उस रात में जैसे बजा, जैसे टोली जैसे बजा के सब जा ही रहा था, जैसे माने माने धाम पर, इसी कारण जैसे वहाँ जर्किन था, माने जल उठाने के लिए जा रहा था, वही जर्किन में पड़ा, टोली सट गया, तार में लटका हुआ था तार।
हम्म हम्म मतलब इसका मतलब रोड खराब था और तार भी नीचे था, तो दिखाया जा रहा है न्यूज़पेपरों में कि डीजे वाले की गलती है।
रोड खराब था पूरा, तार भी नीचे था, ये सब इसी का। डीजे वाले रोड रोड
क्या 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 बोले?
सर रोड का लेकर प्रॉब्लम है और बिजली तार था ना से वो नीचे है, बहुत नीचे है और रोड के लेकर प्रॉब्लम हुआ। ड्राइवर बहुत कोशिश किया काटने के लिए और खद्दा है और खद्दा है वो चक्का पड़ने से वो झिट्टा मारकर और बिजली का तार सट गया, वो से प्रॉब्लम हुआ। ड्राइवर अथी टोली वाला का कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, उस समय ट्रॉली में कितने लोग थे?
लगभग वही हाँ सौ पचास गो था, मगर झंझट होने पर और आदमी झगड़ा लड़ाई हुआ तो उसमें चला गया, वो से बहुत लोग बचा।
हम्म
जितना लोग अगर बच गया वही लोग डेट कर गया लाइन लगने से,
हम्म मतलब जो ट्रॉली में सटे थे वही लोग।
वही लोग। आना तो झगड़ा हुआ ना, जो देखने में चल गया झंझट तो वो बच गया बेर बेर। आ और की जैसे पाँच सात गो बिगा गया अथी पर से, टौली पर से ऊपर से बच गया।
हम्म वो लोग बच गए,
और एकाई दूगो हॉस्पिटल में भर्ती है अभी है।
अभी है। अच्छा, तो आपको क्या बात हुआ था अपने भाई से अंतिम बार में क्या बात हुआ था?
अंतिम बार में मेरा भाई से बात नहीं हुआ था।
मतलब कब अंतिम मुलाकात किया?
मुलाकात वो दिन हमको भर दिन तो हम ड्यूटी करते थे, ड्यूटी में चल गए और घर में वही था, आए तब रात नौ ग्यारह बजे पता चला कि ऐसा ऐसा बात हो गया।
अच्छा, हम्म आपको रवि से क्या बात हुआ था?
कुछो सर बात नहीं।
कुछ बात नहीं हुआ, मतलब थोड़ा समय भी नहीं मिला बात करने का।
वो तो नहीं बात तो लड़का के हम गए तो ऐसी पड़ल था।
पड़ा था।
अब केकरा से हम बात करूँ कौन लड़का से?
हम्म कितना लड़का था आपका?
वही यही एगो है हमारा बच्चा एक ही लड़का है रवि पासवान।
एक ही लड़का था।
एगो बच्ची है तो वो आधार नहीं है बच्ची के मेन है भाई उसको बच्चा हमार।
हम्म
वो बहन के शादी करने वाला रहा था आगे साल में, वही बच्चा हमको चल गया, हमको कोई आधार नहीं है, कोई आधार नहीं है।
हम्म। कोई आधार नहीं है। अच्छा, वो जो आपके पटीदार में थे उन, उ, उनको उनका शादी हो गया था?
हाँ, उसको शादी है, उसका शादी शुदा है,
शादीशुदा था। कितना बच्चा था उनका?
उसको नहीं है बच्चा।
बच्चा नहीं है। और आपके भाई को कितना बच्चे थे?
उसको भी शादी नहीं, कुमारे है वो भी।
शादी नहीं हुआ। तो सरकार तो मुआवजा बोली कि चार चार लाख देंगे, ऐलान कर दी और चेक मिला आप लोग को, क्या उससे इस कमी को पूरा किया जा सकता है?
उससे कैसे पूरा हो जाएगा? उतने जीवन वही से चल जाएगा। मेरा भाई बच जाता तो ठीक था, मगर चार लाख पाँच लाख देगा तो उससे हमको जीवन चल जाएगा। मेरा भाई लौट के चल, वो उतना रहता तो कितना कमा लेता मेरा भाई। पैसा से क्या हो भाई, जीवन रुपया से देने से कोई फायदा क्या? हमारा भाई चल रहा है, पैसा दे दे, हम जुम्मा हो गया तो क्या फिर लौट के।
तो सरकार इस बात को क्यों नहीं समझ रही कि बिजली विभाग की लापरवाही?
बिजली, हाँ बिजली भी, हाँ लापरवाही बिजली वाला है, रोड है नहीं बनवा रहा है, माने बनवा देता तो ये हादसा नहीं होता।
कभी रोड बना था कि नहीं इसमें?
वो बना था, ढलैया हुआ, ढलैया कहिया टूट गया।
हाँ हाँ बोलिए।
जैसे हम लोग एक विधायक जी मेरे हैं अवधेश सिंह, उनको बुलाए और एक मंदिर है वहाँ भोला बाबा का, तो वहाँ जैसे कि हम बुलाए तो कम से कम दस आदमी मिलकर बुलाए तो पूरा समाज गया वो चबूतरा पर, तो लिख के ले गया रोड का, हर चीज़ कर दिया कि ये भी बना देंगे और रोड का भी नापी लेके चल गया अवधेश सिंह, मगर वो बेर से झांकी पारने नहीं आया मेरे विधायक है अवधेश सिंह।
अरे तो सांसद भी तो हैं चिराग पासवान, उनको भी तो आना चाहिए,
उनको तो नहीं कहे हम लोग, उनको नहीं कहे,
उनको तो देखना चाहिए कि आखिर पासवान जी लोग का बस्ती है,
उसको भी देखना चाहिए, काहे कि संसद है, उनको भी देखना चाहिए।
तब मंत्री है।
अब सुन रहे हैं कि दस तारीख के आने वाले हैं, अब सुन रहे हैं कि बारह तारीख के पासवान जी आने वाले हैं, चिराग पासवान जी।
अच्छा, सब कुछ ठीक है, लेकिन सड़क और बिजली विभाग के लापरवाही से ये घटना हुई और सरकार में मंत्री हैं, उनको तो ध्यान देना चाहिए।
ठीक, सबसे एक घटना हुआ, देना चाहिए, जरूर देना चाहिए,
क्या इस मुआवजे से ये पूरा हो जाएगा?
नहीं होगा, नहीं हो सकता है। क्या
तो क्या कहिएगा बिजली विभाग और सरकार को,
क्या कहेंगे? इनको ध्यान होना चाहिए बिजली विभाग को और सरकार को कि मेरा जनता कैसे समय कटेगा या नहीं कटेगा, ये उनको ध्यान होना चाहिए। जैसे आम जनता लोग उनको एक भगवान माने, वैसी जनता को भगवान माने।
क्या मांग करेंगे और सरकार से?
रोड दिलवा दीजिए अथी।
हाँ।
अभी तक पोल पोल गरा रहा है अभी।
हाँ।
मुआवजा तो चाहिए ना, चार लाख पाँच लाख से जिंदगी कट जाएगा।
ना।
नहीं।
कम से कम नौकरी एक मिलना चाहिए, कम से कम दस बीस लाख रुपए मिलना चाहिए।
हाँ ओकर एगो भाई है हम हम सब दोनों भाइये हैं।
हाँ।
एगो हमर मझला भाई हम राजा भाई के चार भाई थे बाकी एक भाई गुजर गया बिजली विभाग में।
हम्म।
अब इतने में अब सोचते हैं कि मझला भाई की नौकरी हो जाए तो।
देखिए तो कहीं ना कहीं सारे लोग, जितने भी लोग हैं, सारे लोगों के आंख में आंसू है, लेकिन इस बात को टाला जा रहा है कि डीजे वाले की लापरवाही है। कहीं ना कहीं ये लापरवाही जो है बिजली विभाग की है और सड़क विभाग की है। काहे कि सड़क मंत्री जो भी हो, इस गांव में जो है कोई भी सड़क दुरुस्त नहीं है। आप अभी भी देख सकते हैं ये सड़क भी दुरुस्त नहीं है। चाहे आप मेन रोड पासवान चौक से अंदर आएंगे सुल्तानपुर के लिए, वो रोड भी जो है पूरा ख़राब है, उस पर पानी लगा हुआ है। और इसी के कारण जो है डीजे एक साइड होता है और हाई टेंशन तार में सट जाता है, जिसके कारण ग्यारह कंवरिया का जो है मौत हो जाता है। और बाकी अब जो है पूरे गांव में सन्नाटा पसरा हुआ है, सारे लोग जो है वो रो रहे हैं, कलप रहे हैं और कहीं ना कहीं मांग कर रहे हैं। देख सकते हैं ये रोड है, देखिए अभी हम लोग अंदर आए हैं तो गाड़ी वहीं छोड़ना पड़ गया और अंदर आए तो इधर देखिए, इधर इसी घर के जो है दो लोग हैं और इनके ही एक और पटीदार हैं जो अलग घर बनाए हैं, उनका उनका भी देहांत हो चुका है। और अंदर देख सकते हैं माँ है, दादी लोग हैं, सारे लोग बैठे हुए हैं, रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, क्योंकि अब जो है जाने वाला चला गया, वापस तो आ नहीं सकता। सरकार मुआवजा देकर इन लोगों की बोली को जो है दबाना चाहती है, लेकिन हमारा प्रयास रहेगा कि ये आवाज़ जो है दूर दूर तक आप लोग पहुंचाइए ताकि सरकार के कान तक पहुंचे और लोग जो है जिसके कारण ये घटना हुई है उस पर ध्यान दिया जाए और उसको दुरुस्त किया जाए। जय हिंद, जय बिहार।